नमस्कार प्यारे साथियों, nimi Technical Classes में आपका हार्दिक स्वागत है और हम पढ़ रहे हैं electrician थ्योरी को। इस electrician थ्योरी में हमारा यूनिट चल रहा है wiring, और wiring के सब कई पार्ट्स हमने कवर कर चुके हैं, पार्ट नंबर फर्स्ट से लेकर सिक्स तक का। आज का हमारा जो सेशन होने वाला है wiring का सबसे अंतिम भाग होने वाला है। इस सेशन के माध्यम से हम लोग wiring को अंतिम करेंगे, यहाँ पे दी एंड हो जाएगी wiring का यूनिट हमारा। तो जो भी स्टूडेंट इस wiring का वीडियो नहीं देखा होगा, wiring का थ्योरी कंप्लीट नहीं देखा होगा, वो प्लेलिस्ट पे जाए इस चैनल के, वहाँ से आपको सारा वीडियो बिल्कुल अवेलेबल हो जाएगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो हम करते हैं wiring की शुरुआत। चलिए जुड़ जाइए आप सभी लोग और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ सकें और हम सब लोग मिलके स्टडी करेंगे। तो चलें स्टार्ट करें अपना सेशन। चलिए, कुछ कमेंट्स आए थे मेरे पास, मैं हर किसी का कमेंट पढ़ता हूँ। तो कुछ स्टूडेंटों ने कमेंट किया था, उनका कहना यह है कि सर आप अभी इस सेकेंड सेमेस्टर को यहीं पे स्टॉप कर दो और फर्स्ट सेमेस्टर को स्टार्ट करिए। तो मुझे भी यही लगता है कि मुझे फर्स्ट सेमेस्टर को ही कवर कराना चाहिए पहले, इसके बाद, इसके बाद मैं सेकेंड को कवर कराऊंगा, पहले मैं फर्स्ट को कवर कराना, कराऊंगा, ठीक है। तो मैं आपको पढ़ाने के लिए आता हूँ, जो मुझे आता है उसे मैं आपको बताने के लिए आता हूँ, ठीक है। तो आप जिस तरह से पढ़ना चाहोगे ना, मैं आपको उसी तरह से पढ़ाऊँगा। तो यही मेरा एक <clears throat> मानना है और आप लोगों का कहना है कि आप फर्स्ट सेमेस्टर को स्टार्ट कीजिए, तो अपन लोग फर्स्ट सेमेस्टर से ही स्टार्ट करेंगे। ये जो wiring का सेशन हो, होगा आज, आज तो ख़त्म हो जाएगा। इस wiring के सेशन को जैसे ही ख़त्म करेंगे हम लोग, ख़त्म करते ही हम लोग फर्स्ट सेमेस्टर की ओर चलेंगे, ठीक है। इसको हम लोग यहीं पे स्टॉप कर देंगे। तो यही मेरा सजेशन है आपसे कि अब नेक्स्ट वीडियो मेरा जो बनेगा, नेक्स्ट लेक्चर बनेगा जो, वो आईटीआई electrician थ्योरी का सबसे यूनिट नंबर फर्स्ट रहेगा, यानी कि सबसे, सबसे फर्स्ट यूनिट का स्टार्ट करेंगे हम लोग कल से। तो आज इस wiring के ही बारे में देख लेते हैं। चलिए, शेयर कर दिए वीडियो को आप लोग, कर दीजिए फटाफट ताकि और भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ सकें। फिर हम सेशन को स्टार्ट करेंगे।
देखिए दोस्तों, क्या होता है कि ये जो wiring का यूनिट है ना, ये wiring का यूनिट एक electrician के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण यूनिट है। इसको हमें जल्दबाजी में नहीं पढ़ना है, इसको बिल्कुल आराम आराम तरीके से पढ़ना है। मैं इसका इसीलिए छोटा-छोटा चैप्टर करके, छोटा-छोटा यूनिट करके और छोटा-छोटा इसका वीडियो बनाया है। बहुत बड़ा वीडियो नहीं है, और अगर वीडियो बड़ा होगा भी तो वो किसी पर्टिकुलर एक दो चैप्टर से ही बना होगा, समझ रहे हैं ना। तो इससे होता क्या है ना कि आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा। अगर एक ही वीडियो में बहुत सारा आप लोग पढ़ लेंगे तो कन्फ्यूजन हो सकता है, तो हमें कन्फ्यूजन रखना नहीं है। wiring को हमें बहुत ही अच्छे लेवल से, बहुत ही अच्छे ढंग से पढ़ना है। तो चलिए अब हम स्टार्ट होते हैं अपने इस सेशन की तरफ। हम पढ़ रहे हैं wiring को। wiring क्या होता है? वैद्युतिक उपकरण को प्रयोग किए, वैद्युतिक उपकरण को उपयोग करने के लिए एक हमें सप्लाई की ज़रूरत होती है। उस, वो जो सप्लाई है वो हमारा किसी पथ के माध्यम से आता है, जिसको हम परिपथ कहते हैं। और परिपथ एक रिंग की तरह है, एक नेटवर्क की तरह है। और वो रिंग जो बना है, ये जो रिंग बना है ये वायर का बना हुआ है, यही होता है wiring. ठीक है, चलें आगे बढ़े अब। तो ये हो गया हमारा wiring. अब हमने तो परिपथ का बहुत सारा अध्याय कर लिया है, बहुत सारा इसका नॉलेज ले लिया। यानी कि अगर हम wiring की ही बात करें तो wiring मैंने आपको तकरीबन तकरीबन चार पांच wiring करके बताया, उसका टोटल डिटेल्स दिया, थ्योरी दिया। तो उसमें से सबसे पहले हमारा था गोडाउन की wiring, और इसके बाद एक लैंप को तीन जगह से कैसे कंट्रोल करना चाहिए इस चीज़ के wiring करके दिखाया मैंने। और उसके बाद मैंने टनल की wiring करके दिखाया, यानी कि जिसको अपन सुरंग बोलते हैं ना, अंडरग्राउंड wiring, उसके बारे में मैंने बताया, wiring करके दिखाया कैसे कंट्रोल किया जाता है, कितने स्विचेस लगे होते हैं वगैरह वगैरह सब कुछ देखे। इसके बाद हम लोग कल, यानी कि इससे पिछले वाला जो वीडियो है, तो उस वीडियो में हमने देखा था कि गलियारा wiring कैसे करते हैं, कॉरिडोर wiring. तो उस कॉरिडोर wiring को भी मैंने बहुत डिटेल से बताया था, इतना डीपली बताया उसमें कि अगर स्टूडेंट उसको ढंग से उस वीडियो को देख ले मेरा ना, तो मेरे हिसाब से कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए उसको। तो इन सभी wiring को तो हम लोग कर लिए, देख लिए, थ्योरी ले लिए इसका। लेकिन अब बात आती है कि ये जो हम लोगों ने wiring पढ़ा, इस सभी wiring का, इस सभी wiring को उपयोग में लेने से पहले हम एक विधि करते हैं, एक क्रिया करते हैं। वो क्रिया आज हम देखेंगे। इसमें क्या होता है कि कोई भी आप wiring करते हो, अगर कोई भी wiring इंस्टॉल करते हैं, परिपथ बनाते हैं, तो उसको उपयोग में लेने से पहले आप उसकी कंटिन्यूटी टेस्ट करते हैं, परीक्षण करते हैं, उसकी निरंतरता की जांच करते हैं। क्यों ऐसा करते हैं?
हर कोई चाहता है कि मेरे द्वारा जो बनाया गया परिपथ है, मेरे द्वारा किया हुआ जो wiring है, ये wiring बिल्कुल प्रॉपर तरीके से होना चाहिए। यानी कि जब मैं वैद्युतिक उपकरण को उपयोग में लूँ, कहीं ऐसा ना हो जाए कि मैं स्विच ऑन करूँ और मेरा लैंप जले ही ना, स्विच ऑन करूँ लेकिन मेरा लैंप सीलिंग फैन चले ही ना। तो इन्हीं सब कंडीशन को ध्यान में रखते हुए हम पहले कंटिन्यूटी टेस्ट करते हैं। अगर छोटा मोटा फॉल्ट है भी उसमें तो उसको हम नेगलेक्ट कर देते हैं। तो हमें सबसे पहले कंटिन्यूटी टेस्ट करने की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो ये कंटिन्यूटी टेस्ट आज हम करेंगे, परीक्षण करेंगे आज। ये जो wiring हम लोगों ने कम्प्लीटली देखा है, इस wiring का परीक्षण करेंगे। निरंतरता की जांच, निरंतर निरंतरता परीक्षण, कंटिन्यूटी टेस्ट। इस कंटिन्यूटी टेस्ट में ये जो हमारा उप परिपथ होता है, इस उप परिपथ की जांच करेंगे हम। तो चलिए अब देख लेते हैं इसकी जांच को। देखिए भाइयों, इसमें होता क्या है, मान लीजिए कि हमारे पास एक सीलिंग फैन है, ठीक है। हम एग्जाम्पल भी मान के चलेंगे और एक सर्किट भी बनाते चलेंगे, उसमें से आपको अच्छे से समझ में आएगा। मान लेते हैं हम, मेरे पास एक सीलिंग फैन है, ये है सीलिंग फैन का सिंबल, और मान लेते हैं कि एक थ्री पिन का सॉकेट है, ये रहा थ्री पिन सॉकेट, कुछ इस तरह से थ्री पिन सॉकेट होता है। और हम एक ले लेते हैं यहाँ पे, और कौन सा वैद्युतिक उपकरण ले लें, मेरा थ्री पिन का सॉकेट हो गया, सीलिंग फैन हो गई, और मान लेते हैं एक लैंप ले लेते हैं सौ वाट का। कोई ज़रूरी नहीं है सौ वाट का ही हो, कितना का भी आप ले सकते हैं, आपको तो बस कंटिन्यूटी चेक करना है, ठीक। तो इसमें भी दो पॉइंट होगा, इसमें दो पॉइंट है ही। अब इस कंटिन्यूटी टेस्ट करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण उपकरण होता है मैगर। इस मैगर के द्वारा हम निरंतरता की जांच करते हैं, किसी परीक्षण की, सर्किट की परीक्षण करते हैं। ध्यान दे, ध्यान से सुनना मेरी बातों को। तो सबसे पहले हम मैगर बनाते हैं। यहाँ पे होगा मैगर कुछ इस तरह से। मैगर में दो टर्मिनल होता है, ये एग्जाम में आता है कि मैगर में कितने टर्मिनल होते हैं, दो टर्मिनल, एक फेज का और एक अर्थिंग का। तो यहाँ पे फेज और अर्थिंग के दो टर्मिनल हो गए, दो पॉइंट हो गया। अब इसके अंदर एक स्केल लगा होता है, ऐसे ये स्केल लगा होता है। इस स्केल में एक पॉइंटर भी होता है। और ध्यान देने वाली बात यह है, ये है हमारा स्केल। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि ये इसका जो पॉइंटर होता है ना, ये पॉइंटर किसी पर्टिकुलर एक साइड नहीं होता, बीचों बीच होता है, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये ये एग्जाम में आता है, बहुत दफ़ा आता है, ठीक है। मान लीजिए अगर आपका एग्जाम शिफ्ट में हो रहा है तो किसी न किसी शिफ्ट में इसका एग्जाम, किसी न किसी शिफ्ट में इसको जरूर पूछ देगा। तो इसका जो स्केल होता है ना, इसका स्केल में पहले लिखा होता है इन्फिनाइट यानी कि अनंत, फिर लिखा होता है जीरो। इसमें एक हैंडल होता है, ये हो गया मेरा एक हैंडल, इसको हम बोलेंगे मैगर। इसका बहुत बड़ा रोल है इस कंटिन्यूटी टेस्ट निरंतरता परीक्षण में। अब इसके द्वारा हम इस परिपथ की जांच करेंगे। तो देखिए, हमें ये हमारे वैद्युतिक उपकरण है, लोड है, तो इनको ऑन ऑफ करने के लिए स्विच की जरूरत पड़ेगी। तो पहले स्विच बनाते हैं। वन वे स्विच हो गया मेरा, स्विच को यहाँ से कनेक्ट कर दिए। फिर इसके लिए भी एक स्विच की जरूरत पड़ेगी। ये है मेरा फेज, इससे मैंने कनेक्ट कर दिया इसको। अब ये बना मेरा थ्री पिन सॉकेट। इस थ्री पिन सॉकेट को एक फेज होता है, एक न्यूट्रल होता है। इसके राइट साइड में, इसके राइट साइड में फेज होगा, यानी कि ये फेज माना जाएगा और ये न्यूट्रल माना जाएगा। ये, ये भी एग्जाम में पूछता है। देखिए दोस्तों, क्या होता है कि electrician थ्योरी क्या होता है कि इसका हर एक चीज, हर एक पॉइंट नोट करने लायक होता है, हर एक बिंदु इतना महत्वपूर्ण हो जाता है। जब वो एग्जाम में आ जाता है तो वो महत्वपूर्ण हो जाता है, नहीं आता तो वो महत्वपूर्ण नहीं होता है। इसी चीज को मान के आप लोग चलते हैं, ठीक। तो ऐसा नहीं करना है, हर एक चीज को इम्पोर्टेंट मानना है ताकि कोई भी एग्जाम में उठ के आए हमारे लिए कोई प्रॉब्लम खड़ी ना करे। तो ये होता है न्यूट्रल। लेफ्ट साइड में थ्री पिन सॉकेट के न्यूट्रल और राइट साइड में फेज होता है, ठीक है। यहां तक सभी भाइयों को क्लियर हो गया ना, कोई डाउट नहीं रखना है, डाउट रखना ही नहीं है। अगर डाउट है तो तुरंत कमेंट कीजिए और बताइए कि क्या डाउट है आपको, मैं आपका हर एक का कमेंट पढ़ता हूं, ठीक। ये हो गया मेरा फेज। तो इस फेज वाली वायर को भी यहां से एक शॉर्ट कर देंगे, शॉर्ट कर दिए, कोई दिक्कत नहीं। ये हमारा फेज का वायर हो गया, ये सभी फेज वायर हैं। एक एक वायर बची है न्यूट्रल की, तो न्यूट्रल ये जो मेरा अर्थिंग की वायर है मैगर की, इसको मैं कनेक्ट कर दूंगा यहाँ ऐसे।
कनेक्ट कर दिया। यहीं से एक लूप डाल दूंगा यहाँ के लिए, यानी कि यहाँ से एक वायर आई, एक यहाँ चली गई और एक आगे चली गई। यहाँ से एक और वायर लेंगे, उसको डाल देंगे थ्री पिन सॉकेट में। ये मेरा एक परिपथ बन गया, दो उपकरण का परिपथ बन गया, एक लैंप और एक सीलिंग फैन। इसका मैंने wiring करके बता दिया आपको कि कैसे कैसे wiring करते हैं। अगर आप एक्चुअल में वास्तविक में करना चाहें तो भी कर सकते हैं इसको, कोई दिक्कत नहीं है। और सबसे बड़ी बात यह होती है इसमें कि जब आप मैगर के द्वारा किसी परिपथ का निरंतरता परीक्षण कर रहे होते हैं, उस समय सर्किट में जो सप्लाई होती है वो ऑफ होना चाहिए। क्या होना चाहिए? बंद। अब बंद होना क्यों चाहिए ये भी तो जानना जरूरी है हमारे लिए। बंद इसलिए होना चाहिए कि ये जो मैगर है, इस मैगर के अंदर एक जनरेटर लगा होता है छोटा सा। ये जनरेटर क्या करता है, ये 500 वोल्टेज पैदा करता है। ये एक सोर्स है, क्या है? एक सोर्स है और 500 वोल्टेज का वोल्टेज पैदा करता है। ये जो हैंडल है, इस हैंडल को आप घुमाएंगे, जैसे ही रोटेट करेंगे तो जनरेटर को क्या चाहिए? इनपुट में मैं यांत्रिक शक्ति चाहिए, यांत्रिक ऊर्जा चाहिए। यांत्रिक ऊर्जा इस मैगर के द्वारा हम देंगे, ठीक है ना। मैगर के द्वारा जैसे ही, सॉरी, इस हैंडल के द्वारा जैसे ही हम उस जनरेटर को यांत्रिक ऊर्जा देंगे तो वो विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करेगा। तो विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करके एक सौ, पाँच सौ वोल्ट का वोल्टेज बनाएगा और एक सौ साठ आरपीएम पे चलता है, 160 आरपीएम पे चलेगा। तो जब इतना वोल्टेज हमारे पास पहले से भी उपलब्ध है तो हम इस सर्किट को सप्लाई देने की ज़रूरत है क्या? नहीं। अगर सर्किट में भी सप्लाई आप दे दिया और इसका भी सप्लाई आ गया तो ब्लास्ट हो गया, इसके अलावा कुछ भी नहीं होगा, ठीक। तो इसलिए हम <clears throat> इसको सप्लाई नहीं देते, सप्लाई हमारी यहीं से मिल जाती है। तो अब आप लोगों का इसका रीज़न पता चल गया होगा कि क्यों मेन सप्लाई ऑफ रखा जाता है कंटिन्यूटी टेस्ट में, खास करके जब मैगर का उपयोग कर करके हम कंटिन्यूटी टेस्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब हम इसमें देखना क्या चाह रहे हैं, इस निरंतरता का परीक्षण कैसे करना चाह रहे हैं, इस निरंतरता का परीक्षण हम कैसे करना चाह रहे हैं, ठीक है ना। तो देखिए ये है मेरा वन वे स्विच, मैंने इसको ऑन कर दिया, हमारी फेज की सप्लाई यहाँ तक आ गई, यहाँ रुक गई, स्विच ऑन है तो ऑफ है तो यहाँ आई, यहाँ तक आ गई, लेकिन सर्किट पूरा नहीं हो रही है, हर जगह ब्रेक ही ब्रेक है। जब तक परिपथ पूर्ण नहीं होगा तब तक धारा का प्रवाह होगा नहीं और ये सब हमारे उपकरण काम नहीं करेंगे। तो मैंने यहाँ पे स्विच को कर दिया ऑन, स्विच को ऑन किया, लैंप हमारा जलने लगा।
तो लैंप हमारा जलने लगा, लैंप को इधर से फेज मिल गया और इधर से अर्थिंग मिल गई, लैंप हमारा जलने लगा, कोई दिक्कत नहीं। अब हम आगे बढ़ते हैं। इस समय जब लैंप जलेगा तो ये पॉइंटर क्या शो करेगा, कैसे डिस्प्ले करेगा? ये क्या करेगा कि इस समय ये पॉइंटर जाएगा इधर, यहां से उठ के, यहां से उठ के यहां चला जाएगा जीरो की तरफ। इसका मतलब कि रेजिस्टेंस का मान जीरो है, आर जीरो है और आई अनंत है। अनंत का मतलब यहां ये नहीं होता कि बहुत ज्यादा करंट, अनंत का मतलब हम यहाँ, हमें ये नहीं समझना है क्योंकि हम कंटिन्यूटी चेक कर रहे हैं, ठीक है ना। तो चालकता अनंत यानी कि धारा अनंत, जितना इसको धारा चाहिए इस लैंप को ना, ये पूरा का पूरा धारा आएगा इसमें, क्योंकि रेजिस्टेंस जीरो है यहाँ पे। ऐसा ये मीटर शो करता है, लेकिन हम इससे सेटिस्फाई नहीं है। क्यों? क्योंकि देखिए कोई ना कोई वायर है, अगर कोई ना कोई धातु का वायर है तो उसका खुद का अपना एक रेजिस्टेंस होता है, थोड़ा बहुत तो रेजिस्टेंस होगा, चाहे पॉइंट में ही रेजिस्टेंस क्यों ना हो, लेकिन कुछ ना कुछ तो होगा ना। लेकिन ये जीरो रीडिंग शो करता है। इसीलिए आजकल एनालॉग से ज़्यादा डिजिटल मल्टीमीटर, डिजिटल, उम, वैद्युतिक मापक यंत्र का उपयोग करते हैं ज़्यादातर, ठीक। यहाँ से हमें ये नहीं पता चल पाएगा ना, पॉइंट में हमें पता नहीं चल पाएगा कि कितने पॉइंट का रेजिस्टेंस है। यहाँ तो रीडिंग जीरो शो हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये तो हो गया। चलिए ये लैंप हमारा जलने लगा। अब यहाँ पे ये जो रीडिंग है, ये रीडिंग जीरो की तरफ जाएगी। अब हम आगे बढ़ते हैं, इसकी तो ये ओके है, बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं है, ये ओके है। अब इसको देखते हैं, यहाँ से मेरा आया एक फेज, यहाँ से आया न्यूट्रल, लेकिन अभी सर्किट कंप्लीट नहीं है। मैंने स्विच को किया ऑन, लेकिन फैन हमारा नहीं चल रहा है। फैन हमारा अभी भी रुका है फेज न्यूट्रल होने के बाद भी। क्यों रुका है? क्योंकि यहाँ पे सर्किट ब्रेक है। क्या है? कंटिन्यूटी नहीं है। कंटिन्यूटी का मतलब होता है लगातार। तो यहाँ पे सर्किट ये देखिए ब्रेक है, ये सर्किट ब्रेक है, आप लोगों को दिख रहा होगा। ये जब सर्किट ब्रेक है तो धारा का प्रवाह होगा नहीं। और इस समय, इस समय ये मैगर हमारी रीडिंग शो करेगा रेजिस्टेंस अनंत और धारा जीरो, यानी कि सर्किट ब्रेक होने पर रेजिस्टेंस का मान अनंत हो जाता है और करंट का मान जीरो हो जाता है। हमारा सीलिंग फैन इसीलिए नहीं चल रहा है और यही चीज़ हम जानना चाहते हैं, यही चीज़ की कंटिन्यूटी टेस्ट कर रहे हैं। तो ये हमारा सीलिंग फैन नहीं चलेगा। अब ये जो थ्री पॉइंट का सॉकेट है बिल्कुल काम करेगा। इस पे आप चार्जर लगाइए या फिर किसी हीटर का प्लग लगाइए, टीवी का प्लग, रिसीवर का प्लग, कुछ भी लगाइए, ये बिल्कुल काम करेगा, क्योंकि इधर से फेज मिल रहा है, इधर से न्यूट्रल। अपन लोग इसको ग्राउंड कर देते हैं ऐसे। ये जो थ्री पिन सॉकेट का सबसे ऊपरी वाली पार्ट होती है, ये होता है अर्थिंग के लिए। अर्थिंग हमारे जीवन की, मानव जीवन की सुरक्षा करता है। तो इस अर्थिंग को हम इस थ्री थ्री पॉइंट के सबसे ऊपरे वाले पॉइंट से, ऊपरे वाले टर्मिनल से एक वायर ग्रीन कलर की लाते हैं और उसको ग्राउंड कर देते हैं। तो ये मैंने ग्राउंड कर दिया, ठीक। तो यही हम लोग चेक किए हैं इसमें इसमें परीक्षण चेक, निरंतरता परीक्षण चेक। तो चलिए समझ में आया होगा, उम्मीद करता हूँ। इतना आसान तरीके से, इतना सिंपल लैंग्वेज में समझाया हूँ आपको कि समझ तो आया ही होगा। तो यही पूरा सिस्टम होता है दोस्तों, और इसमें कुछ बहुत साइंटिफिक डेफिनेशन नहीं लगाना है आपको, ठीक है। साइंटिफिक फार्मूला नहीं लगाना है, बिल्कुल सिंपल सी बात है। हम लोग कंटिन्यूटी टेस्ट किए हैं और इस कंटिन्यूटी टेस्ट में दिक्कत कहाँ आ रही है इसी चीज़ को हम देखेंगे। अगर मान लीजिए कि सर्किट ब्रेक नहीं है, ये फिर सर्किट है, ये ब्रेक नहीं है, बिल्कुल सही है, तो कोई दिक्कत नहीं, सीलिंग फैन भी चलेगा हमारा, तो बिल्कुल है हमारा कंटिन्यूटी टेस्ट ओके है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा परीक्षण किस चीज़ का, किसी परिपथ का, किसी उप परिपथ का, कंट्रोलिंग सर्किट का। तो चलें अब आगे बढ़ें। अगर कोई भी दिक्कत होती होगी आप तुरंत कमेंट कीजिए, कमेंट बॉक्स में जाइए कमेंट कीजिए, मैं आप हर, आपके हर किसी का कमेंट पढ़ता हूँ और फिर उसका सॉल्यूशन जवाब भी दूंगा कमेंट के थ्रू ही। क्योंकि दोस्तों क्या है कि यूट्यूब ने मुझे अभी परमिशन नहीं दिया है कि मैं लाइव क्लास ले सकूं। आप लोग जिस दिन चाह लेंगे ना कि मैं लाइव क्लास लूं, मैं वो भी सपना आप लोगों का पूरा हो जाएगा। क्योंकि आप वीडियो को शेयर करेंगे और वीडियो को अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब करेंगे, इससे मुझे क्या होगा कि यूट्यूब मुझे परमिशन देगी लाइव क्लास लेने की, और मैं आपके फेस टू फेस आके आपको स्टडी कराऊंगा। आपका जो भी कमेंट आएगा मुझे तुरंत दिखेगा, हाथों हाथ दिखेगा, और मैं तुरंत उसका सॉल्यूशन दूंगा आपको, ठीक। तो <clears throat> चलिए, तो वीडियो को शेयर करते रहिए ताकि अपन लोग भी जल्दी से लाइव क्लास ले सकें। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा कंटिन्यूटी टेस्ट, इसका सर्किट डायग्राम। अब इसके बाद हम देखेंगे कि इसकी पोलरिटी चेक कैसे करेंगे, ध्रुवता का परीक्षण।
तो चलें आगे बढ़े फिर। चलिए, ध्रुवता का परीक्षण, ये हमारा जो परिपथ होता है, मान लीजिए कि जो मैंने अभी परिपथ बना था, इसी परिपथ का मुझे पोलरिटी चेक करना है, ध्रुवता चेक करना है। तो कैसे करेंगे हम? और ये ध्रुवता चेक भी तो करना बहुत ज़रूरी है। देखिए क्या होता है कि आप जैसे कि कोई शर्ट लेते हैं, मान लीजिए कि आप दुकान में गए, कोई शर्ट लिए, आप उसको ऐसा थोड़ी होता है कि उसको मार्केट में गए, सीधे पैकिंग उठाया और घर आए, घर आके पहनने लगे उसको, ऐसा तो होता नहीं। आप जाते हैं, उसको फोल्डिंग बगैर अच्छे से ऐसे फोल्ड करके रखा हुआ होता है किसी डिब्बे में, आप उसको खुलवाते हैं, देखते हैं अपने फिटिंग का है कि नहीं है, कहीं कटा फटा तो नहीं है, सारा चीज़ देख लेते हैं। जब आप सेटिस्फाई हो जाते हैं, उसमें ओके हो जाते हैं, फिर उस शर्ट को परचेस करते हैं। तो इसी तरह ये परीक्ष ये भी होता है हमारा परिपथ का परीक्षण करना, यानी कि इसको हमने तो बना तो दिया, लेकिन उपयोग में लेने से पहले हम इसकी हर एक प्रोसेस से गुजरते हैं, हर एक प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं, इसके बाद हम इसमें सप्लाई देते हैं, मेन सप्लाई। तो हम इसी चीज़ को तो कवर कर रहे हैं। एक मेथड को तो हमने देख लिया, अब दूसरा मेथड बाकी है, और दूसरा मेथड है हमारा ध्रुवता परीक्षण। ध्रुवता परीक्षण। चलिए, क्या है कि जैसे ही हमारा wiring का यूनिट समाप्त हो जाएगा ना, तो इसका एमसीक्यूज करवाऊंगा मैं, ठीक है। हालांकि अभी तो अपन लोग फर्स्ट सेमेस्टर को ज़्यादा फोकस देंगे, जैसे फर्स्ट सेमेस्टर को कवर करेंगे ना, एक यूनिट अगर ख़त्म हो जाता है तो फिर उसका हम लोग एमसीक्यूज करेंगे, फिर नेक्स्ट यूनिट की तरफ चलेंगे, उसका यदि कंप्लीट हो जाता है यूनिट तो हम उसका एमसीक्यूज करेंगे। यानी कि हमें हर एक यूनिट का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कंप्लीट करते चलना है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए, ऐसा ना हो कि आप भूलते चले जाएं। आपको थ्योरी पढ़ाऊंगा मैं, उसका एमसीक्यूज करवाऊंगा, टेस्ट सीरीज दूंगा, यानी कि आपको बहुत कुछ प्रोवाइड कराने वाला हूं। बस आप पेशेंस बनाइए, बने रहिए इस चैनल से, आपको बहुत ही कुछ मिलेगा, ठीक है ना, उम्मीद से कहीं ज़्यादा। मेरी कोशिश यही रहेगी कि मैं आपको, आपको जितना उम्मीद है उससे कहीं ज़्यादा कुछ दूँ। अब चलिए, इस पे बात खुल गई है तो आपको बता ही देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको करा, करा रहा हूँ थ्योरी, थ्योरी करा रहा हूँ। इस थ्योरी में मैं आपको फुल डिटेल्स दे रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया पहला। और दूसरा मैं आपको एमसीक्यूज कराऊंगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन।
इस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से आपका लेवल बहुत ज़्यादा तक सुधरेगा। आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन का लेवल क्या होता है, क्वेश्चन कैसे कैसे आते हैं। और एक क्वेश्चन में चार पॉइंट होते हैं, चार ऑप्शन होते हैं, उन चारों ऑप्शन के बारे में हम देखेंगे, वहां से आपका ये क्लियर हो जाएगा। इसके बाद हम मॉक टेस्ट लेंगे। इस मॉक टेस्ट से आपकी एक्यूरेसी इंप्रूव होगी। वो कैसे? अगर आप मॉक, मॉक टेस्ट को आप ज्वाइन करते हैं, मॉक टेस्ट वाली मेरी वीडियो को देखते हैं, तो यहाँ से आपकी एक्यूरेसी कैसे इंप्रूव होगी आपको पता चलेगा कि मुझे आता कितना है। मैंने तो वीडियो सारा देखा, मैंने विजय सर का तो सारा वीडियो देख लिया, पढ़ लिया, थ्योरी पढ़ लिया, एमसीक्यूज पढ़ लिया, बट मुझे आता कितना है उस चीज़ का टेस्ट होगा यहाँ। तो मॉक टेस्ट से आपकी एक्यूरेसी इंप्रूव होगी। और तीसरी बात है, 2015 से लेके 2019 तक का previous year question paper, previous year question paper, तो 2019 और 2015 के बीच में जितना भी पेपर हुआ होगा फर्स्ट सेमेस्टर का, शिफ्ट फर्स्ट सेकेंड थर्ड, तीनों शिफ्ट का पेपर मैं आपको सॉल्व कराऊंगा। यहाँ से आपको सबसे ज़्यादा फायदा होने वाला है। और वो फ़ायदा यह है कि यहाँ से आपको अपना लेवल तो पता चलेगा खुद का कि मैं कितना दूध में हूँ, कितना पानी में हूँ। यहाँ से आपको निम्न लैंग्वेज का पैटर्न समझ में आएगा, ठीक है। ये जो निम्नी लैंग्वेज है ना, बड़ा ही उटपटांग का लैंग्वेज होता है। ये इतना इजी हिंदी हो जाता है कि स्टूडेंट समझ ही नहीं पाता कि आखिर में क्वेश्चन हमसे पूछना क्या चाह रहा है और हम जवाब क्या दें इसका। तो जब हम इस रिकॉर्ड को पूरा पढ़ेंगे ना दो हज़ार उन्नीस, पंद्रह से उन्नीस तक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को, तो यहाँ से भी हमारा लेवल इम्प्रूव होगा। ये तो हो गया मेरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। फिर मैं आपको कराऊंगा टेस्ट सीरीज। इस टेस्ट सीरीज में क्या होगा, ये टेस्ट सीरीज भी आपको, मैं ये टेस्ट सीरीज तब करवाऊंगा जब आपका एग्जाम तकरीबन तकरीबन एक से डेढ़ महीने बचा रहेगा, उस समय मैं आपको टेस्ट सीरीज करवाऊंगा। इससे क्या फ़ायदा होने वाला है? इससे आपको फ़ायदा यह होगा कि जैसे ही आप टेस्ट सीरीज कंप्लीट करके जाएंगे तो ये जो टेस्ट सीरीज का जो मेरा क्वेश्चन रहेगा ना, ये क्वेश्चन इसी से रिलेटेड रहेगा। ये जो अपना रहने वाला है 2015 से 19 तक का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, इसी के लेवल का रहने वाला है। इससे थोड़ा सा डाउन रहेगा हमारा टेस्ट सीरीज वाली क्वेश्चन। तो ये भी बहुत हेल्पफुल होगा आपके एग्जाम के लिए। ये हो गया टेस्ट सीरीज, ठीक है। और छठा, छठवां मैं आपको क्या देने वाला हूं, कोई बता सकता है?
मैंने आपको थ्योरी की क्लास दे दी फुल डिटेल के साथ, मॉक टेस्ट दे दिया एकदम बिल्कुल फ्री, और एमसीक्यूज बिल्कुल फ्री, 2015 से 19 तक का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर ये भी बिल्कुल फ्री। इस चैनल पे जो भी कुछ है सब फ्री है, बस आप लो, किस तरह से लेते हो वो आपका मैटर है, ठीक है। ये हो गया टेस्ट सीरीज हो गया मेरा, ठीक। तो छठा मेरा कुछ पॉइंट भी नहीं है, मैंने ऐसे लिख दिया था। तो ये हो गया हमारा। जब आप बताइए, जब आप इतने चीज़ को कवर करेंगे तो आपको एग्जाम में अच्छे नंबर, अच्छे मार्क्स के साथ पास होने से कोई नहीं रोक सकता। आपका लेवल इतना सुधर जाएगा ना, आपको आपकी तैयारी में इस कदर करवा दूंगा कि जब आप आईटीआई कंप्लीट यानी आईटीआई का टोटल कोर्स क्रैक करने के बाद जब आप अप्रेंटिस करने जाओगे या फिर अप्रेंटिस भी कंप्लीट करने के बाद जब आप किसी गवर्नमेंट जॉब की फॉर्म अप्लाई करोगे, वहाँ पे आपको तैयारी करने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप जो आज मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इस चीज़ को अगर आप नोट करके रखते हो ना, तो वहाँ भी काम आएगा ये, वहाँ कोई अलग से पैदा होकर नहीं आता, ठीक है। यही सब चीज़ उठ के आ जाती हैं। जैसे कि मैंने आपको मैगर के बारे में बताया अभी कि इसका जो, अ, स्केल होता है, तो इसके स्केल में फर्स्ट टाइम पहला क्या लिखा होता है, अनंत, फिर लिखा होता है जीरो। ये चीज़ आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अगर अभी इंपॉर्टेंट नहीं है तो आगे चल के इंपॉर्टेंट हो जाएगा, और कोई ज़रूरी नहीं है कि अभी इंपॉर्टेंट है, अभी भी हो सकता है, ये हमारे सिलेबस में है, ठीक है। तो ये होता है, इस चीज़ को आप थोड़ा ध्यान देवें, ठीक है। तो इतना कुछ मैं देने वाला हूँ, तो बस पेशेंस बनाए रखिए दोस्तों, मैं तो बहुत ही कुछ दूंगा आपको। मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ आपके लिए ताकि आपका जो लेवल है ना उसको सुधार सकूं, मैं आपको किसी मुकाम तक पहुंचा सकूं, मैं आपको सफलता हासिल करवा सकूं, ठीक। तो चलिए अब हम बिना किसी देरी के अपने ध्रुवता परीक्षण की तरफ बढ़ते हैं। ध्रुवता परीक्षण क्या होता है, हम बहुत कुछ बहुत लंबा सर्किट नहीं लेंगे, एक छोटा सा ही सर्किट लेते हैं सीलिंग फैन का। ये हो गया सीलिंग फैन, ये हो गया मेरा लैंप, और मैं एक और ले लेता हूँ एग्जॉस्ट फैन। ये हो गया मेरा एग्जॉस्ट फैन। हर उपकरण में दो दो पॉइंट होता है, दो दो पॉइंट हो गया, कोई दिक्कत नहीं जी। इसमें क्या होता है, सबसे पहले बता दूं कि इस परिपथ को, यानी कि ऐसे परिपथ की ध्रुवता चेक करने के लिए हमें एक सीरीज टेस्ट लैंप की जरूरत होती है, ठीक है। और इसमें एक खास बात यह भी होता है कि जब हम सीरीज टेस्ट लैंप के द्वारा किसी परिपथ का ध्रुवता परीक्षण करते हैं तो सर्किट की सप्लाई ऑन होनी चाहिए। कंटिन्यूटी टेस्ट में ऑफ थी लेकिन इसमें ऑन होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया मेरा फेज और यहाँ हो गया न्यूट्रल। ये फेज की वायर है, ये न्यूट्रल की वायर है, ठीक है। तो इसमें चलिए अपन फेज को कनेक्ट करते हैं पहले। ये हो गया मेरा फेज, रुकिए एक मिनट, एक मिनट, ये हो गया मेरा फेज की वायर। इस पे एक एक स्विच लगा देते हैं ऐसे, ये फेज को हमने कनेक्ट कर दिया यहाँ, और इसी तरह इसमें भी एक स्विच लगा के वन वे स्विच लगाना है केवल हमें, वन वे स्विच के अलावा कोई भी स्विच उपयोग में नहीं लेना है। ये तो हो गया मेरा फेज, ठीक है। और अब हम चलते हैं न्यूट्रल की तरफ। फेज वायर तो हमारा कंप्लीट हो गया, ये मेरा रहा न्यूट्रल की वायर। अब मैंने इसको न्यूट्रल से कनेक्ट कर दिया, इसको यहाँ न्यूट्रल से कनेक्ट कर दिया, इसको यहाँ न्यूट्रल से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। न्यूट्रल को आपस में शॉर्ट कर दिया मैंने। मैंने आपको बताया था कि न्यूट्रल की वायर को हम सीलिंग रोज से भी लूप कर सकते हैं और किसी वैद्युतिक उपकरण से भी उसको लूप कर सकते हैं, लेकिन ये जो फेज की वायर है इसको केवल और केवल स्विच से ही लूप करना चाहिए, सीलिंग रोज से लूप नहीं करना चाहिए। ये भारतीय इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल के खिलाफ होता है। तो ये हो गया मेरा सर्किट बन गया। अब मुझे इसे, इसकी ध्रुवता परीक्षण करना है। ध्रुवता परीक्षण का मतलब क्या होता है? इस ध्रुवता परीक्षण में ये देखते हैं हम कि फेज वायर, ये जो फेज वायर होती है, फेज वायर स्विच से नियंत्रण है या नहीं है, इसी चीज की, इसी चीज का हम परीक्षण करते हैं ध्रुवता परीक्षण में। ये जो हमारा फेज वायर है, ये जो फेज वायर है, ये स्विच के साथ कंट्रोलिंग है, कंट्रोल होगा या नहीं होगा, इसी चीज की हमें चेक करना है। तो इसमें हम एक टेस्ट लैंप लेते हैं। ये हो गया मेरा test lamp, series test lamp salt, है ना। तो इसमें दो पॉइंट होगा, एक होता है अर्थिंग का और एक होता है फेज का। हाँ, <clears throat> ये लैंप हो गया। इस सीरीज टेस्ट लैंप में दो टर्मिनल होता है, एक अर्थिंग का एक फेज का। अब हम चलिए इस ध्रुवता परीक्षण को स्टार्ट करते हैं। हमने सप्लाई दे दिया 230 वोल्ट का और एसी, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब हम क्या करेंगे, हम करेंगे कि इस स्विच को ऑन, स्विच को ऑन करेंगे। यहाँ पे स्विच को ऑन कर तो देंगे, ठीक है। अब ये जो हमारा लैंप है, इस लैंप का एक जो फेज वाली वायर है इसको हम इस स्विच के साथ कनेक्ट कर देंगे। यदि ये हमारा लैंप जलने लगा, ये लैंप यदि जलने लगा तो इसका मतलब ये हो जाता है कि ये ओके है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यदि नहीं जल रहा है तो इसका मतलब कि ये ओपन सर्किट है, ओपन सर्किट है और हमारी जो फेज की वायर है वो फेज की वायर स्विच के साथ कंट्रोल नहीं है, और अगर जल गया तब तो कोई दिक्कत नहीं। अब ये जो फेज की वायर है अब इसके साथ कनेक्ट करेंगे और यहाँ पे भी यही क्रिया कराएंगे, स्विच को ऑन करेंगे। यदि हमारा सर्किट बिल्कुल सही है यानी कि फेज वायर स्विच के साथ नियंत्रित है तो ये जलेगा, अन्यथा नहीं जलेगा। फिर हम इसके साथ यानी कि जितना उपकरण लगा रहेगा हर एक उपकरण के साथ हम इस सीरीज टेस्ट लैंप की पॉइंट को चेंज कर करके कर करके हम ध्रुवता का परीक्षण करेंगे। तो ये तो रहा ध्रुवता परीक्षण, जो सिंपल है, बहुत ही इजी है, ठीक है ना, इसमें कुछ भी नहीं है। तो चलिए, मज़ा आ गया आज का सेशन पढ़ के। आज का टॉपिक हमारा कोई बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं था, छोटा सा टॉपिक था और हम लोगों ने बहुत ही अच्छे तरीके से इसको कवर किया। चलिए अब हमारा नेक्स्ट सेशन होने वाला है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त होगा और वो सेशन का नाम है स्वास्थ्य एवं सुरक्षा। मानव के जीवन में स्वास्थ्य भी बहुत इम्पोर्टेंट है और सुरक्षा भी बहुत इम्पोर्टेंट है, तो हम इस चीज़ को अगले सेशन से कवर करेंगे। आज का सेशन मेरा यहीं तक रहेगा और वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको बस आप लोग लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा लीजिए, क्योंकि जब तक आप बेल आइकन को नहीं दबाएंगे ना तो मेरा कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं जाएगा आपके पास। लेकिन ऐसा नहीं होना है, ऐसा नहीं होना चाहिए। मेरा हर वीडियो आपके तक जाए तब तो आप पढ़ पाओगे। मुझे आपका बहुत ध्यान है, ठीक है। तो आज का सेशन मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ, तब तक के लिए अलविदा, ओके, thank you.